kaddu ki sabji आपने बहुत टाइप से बनाकर खाई होगी, लेकिन आपने कभी कद्दूई भर्ता बना के नहीं खाया होगा। हमारे बुंदेलखंड में बहुत फ़ेमस है और ये एकदम ताज़े घर के कटे हुए कद्दू से आप बना सकते हो, क्योंकि उस पर थोड़ा भरोसा किया जा सकता है ना, केमिकल फ्री रहेगा। तो कद्दू के बीज के पार्ट को निकाल के ऐसे पतला पतला पहले तो काट लेना, फिर एक बार अच्छे से वॉश कर लेना, अच्छे से धुल लोगे तो थोड़ा सा और ठीक हो जाएगा। फिर पतला पतला और काट लेना इस तरीके से छोटा, और एक बार और अच्छे से धुल लेना। उसके बाद कढ़ाई में तेल या फिर सिंपल तेल, मतलब कोई भी सरसों का तेल भी चल जाएगा, गरम करना और उसमें आधा चम्मच जीरा, आधा चम्मच राई और आधा चम्मच सौंफ। क्योंकि ये kaddu ki sabji है तो इसमें जितने अच्छे मसाले डलेंगे उतनी टेस्टी बनेगी, मतलब खड़े गरम मसाले या फिर पिसे हुए, क्योंकि सूखी सब्जी में ना मसाले ही उसको टेस्ट देते हैं। फिर आपको अदरक लहसुन कुटा हुआ, हरी मिर्ची और कड़ी पत्ता, कड़ी पत्ता बहुत अच्छा लगता है, डाल के ज़रूर देखना। और लंबा लंबा कटा हुआ प्याज डाल देना, पतले पतले स्लाइसेस में कटा हुआ। फिर इसको काफ़ी अच्छे से भूनना है, प्याज को तो काफ़ी अच्छे से भूनना है लगभग तीन से चार मिनट के लिए, जब तक कि थोड़ी सी ट्रांसपेरेंट टाइप से ना दिखने लगे। फिर उसको थोड़ा सा मैंने ढक के रख दिया था ताकि जले ना, मुझे लग रहा था तेल शायद थोड़ा कम है और ये नॉन स्टिक कढ़ाई थी तो तेल वैसे भी ज़्यादा लगता नहीं है। फिर खड़े गरम मसाले डाल देना, दालचीनी और ये तेज पत्ता, काली मिर्ची, लौंग, दौड़ा वगैरह, इन सबको डाल के अच्छे से मिक्स कर देना। बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा गरम मसाले डालोगे तो। और यहाँ धुला हुआ कद्दू डाल के आपको सिर्फ हल्दी डालनी है, अभी कोई भी मसाला नहीं डालना है, हल्दी बस डाल देना है। उससे क्या है, रंग चढ़ जाएगा उसमें अच्छे से, और अच्छे से मिक्स कर देना। अब कद्दू को पकाने में थोड़ा टाइम लगता है। आप वैसे लोहे की कढ़ाई अगर आपके पास तो उसमें बनाइएगा, उसमें और अच्छी बनती है। क्या है, कद्दू बहुत ज़्यादा था और कढ़ाई मेरे पास छोटी थी, इसी में फिट हो रहा था, तो मैंने कहा इसी में सब्जी बनाते हैं, नहीं तो क्या है उसमें लोहे की कढ़ाई में गिरेगा खाना। तो इसको बना के ढक देना है, सात से आठ मिनट के लिए ढक देना, क्योंकि पानी छोड़ेगा तो जलने की कोई दिक्कत ही नहीं रहती, कम तेल भी रहेगा तो kaddu ki sabji में चल जाता है। सबको अच्छे से मिक्स करेंगे। अब पानी जब तक सूख ना जाए तब तक हमें सब्जी को काफ़ी अच्छे से भूनना है, थोड़ा थोड़ा ढक के रखेंगे और काफ़ी अच्छे से पक जाएगी। आपको ना थोड़ा सा ऐसे ट्रांसपेरेंट टाइप से दिखने लगेगी। और टेस्ट के हिसाब से नमक डाल के दो चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला, आधा चम्मच लाल मिर्ची और जो भी मसाले आप खाते हो आप डाल सकते हो। वैसे खड़े गरम मसाले डाल दिए ना तो ज़्यादा मसालों की अब ज़रूरत नहीं है, सिर्फ धनिया पाउडर और नमक लगेगा और लाल मिर्ची। इन सबको डाल के काफ़ी अच्छे से आपको भूनना है। और ये ताज़ा कद्दू घर का ही था, इसीलिए इसको ज़्यादा टाइम नहीं लगा। मार्केट के कद्दू में थोड़ा टाइम लगता है। और आप सोच रहे होंगे कि इसने छिलका क्यों नहीं निकाला, क्योंकि ये सब्जी छिलके वाली हमारे बुंदेलखंड में खाई जाती है, तभी इसको भरता बोलते हैं, मतलब कद्दू ही भरता बोलते हैं। जब ये सब्जी पूरी बन जाए तो आधा चम्मच अमचूर पाउडर डाल देना या फिर नींबू डाल देना। अच्छे से सबको मिक्स करना, थोड़ा और हम पका लेंगे क्योंकि अभी हमने अमचूर डाला है। और ये सब्जी पूड़ी के साथ मुझे सबसे ज़्यादा पसंद है, kaddu ki sabji पूड़ी और रायता बहुत अच्छा लगता है, इसका भी रायता अच्छा लगता है। तो आप भी ट्राई करना, गर्मा गर्म पूड़ियों के साथ सर्व करना, ऊपर से धनिया पत्ता ढेर सारा डाल लेना।
और मेरे तरीके से एक बार ज़रूर बनाकर ट्राई करना छिलके के साथ वाला, लेकिन पीला छिलका पड़े ना तो वो मत बनाना, हरा कद्दू होना चाहिए ताज़ा एकदम। तो इसका ट्राई करना और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना बिल्कुल मत भूलना। Thank you so much everyone.